Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Aman Thakur. Friends, IRDAI means insurance regulatory and development authority of India, या फिर आप कहें भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण के द्वारा 1 अप्रैल 2024 से हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स के नियमों में काफ़ी संशोधन कर दिया गया है, जो कि हर एक व्यक्ति जिसने हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट ले रखे हैं या फिर हेल्थ इंश्योरेंस लेने के बारे में सोच रहा है उसे पता होनी चाहिए। तो आज की वीडियो में हम IRDAI की हेल्थ इंश्योरेंस के रिगार्डिंग जो नई गाइडलाइंस है उसी के बारे में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली गाइडलाइन है health insurance plans for all age groups, मतलब सभी आयु समूहों के लिए स्वास्थ्य बीमा योजनाएं। IRDAI ने हेल्थ इंश्योरेंस प्लान्स में एज लिमिट को हटा दिया है। इससे पहले इंश्योरेंस कंपनीज जनरली कम से कम पैंसठ वर्ष की आयु के साथ ही हेल्थ इंश्योरेंस दिया करती थी, पर अब नई गाइडलाइंस में ये एज लिमिट खत्म कर दी गई है और अब इंश्योरेंस कंपनी को सभी एज ग्रुप्स के लोगों को, स्पेशली सीनियर सिटीजन्स को हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी प्रदान करना अनिवार्य हो गया है, जो कि एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। सेकेंड जो गाइडलाइन है ये कहती है प्री एग्जिस्टिंग डिजीजेस, जिन्हें कि हम पीईडी भी शॉर्ट में कहते हैं, उसका वेटिंग पीरियड जो है वो रिड्यूस करके कर दिया गया है तीन साल, यानी कि पूर्व मौजूदा बीमारियां, उनकी जो प्रतीक्षा अवधि है उसे घटाकर तीन वर्ष कर दिया गया है। IRDAI के द्वारा हेल्थ इंश्योरेंस में पहले से मौजूद बीमारियों मींस प्री एग्जिस्टिंग डिजीजेस को कवर करने के लिए मैक्सिमम वेटिंग पीरियड या फिर आप कह सकते हैं अधिकतम प्रतीक्षा अवधि जो पहले चार वर्ष हुआ करती थी उसे कम करके तीन वर्ष कर दिया गया है। इससे पॉलिसी होल्डर्स को तीन वर्ष का मैक्सिमम वेटिंग पीरियड पूरा करने के बाद डायबिटीज, हाई बीपी जैसी पहले से मौजूद बीमारियों के उपचार की लागत का दावा करने में बहुत हेल्प मिलेगी। थर्ड गाइडलाइन है specific disease waiting period reduce to three years, अर्थात विशिष्ट रोग की प्रतीक्षा अवधि घटाकर तीन वर्ष कर दी गई है। IRDAI ने स्पेसिफिक डिजीज प्रोसीजर के लिए मैक्सिमम वेटिंग पीरियड को भी चार वर्ष से घटा के तीन वर्ष कर दिया है। इससे लोग तीन वर्ष तक की प्रतीक्षा के बाद सूचीबद्ध बीमारियों यानी कि लिस्टेड डिजीजेज और प्रोसीजर्स के लिए हेल्थ इंश्योरेंस क्लेम फाइल कर सकेंगे। या फिर हम सिंपल शब्दों में समझ सकते हैं कि तीन साल के वेटिंग पीरियड के बाद जो स्पेसिफिक डिजीजेस रहती हैं जो कि कंपनी के लिस्ट में दी गई है ना, उनका इलाज हेल्थ इंश्योरेंस के अंडर हम करवा सकेंगे।
फोर्थ गाइडलाइन कहती है issue policies to people with severe medical conditions, अर्थात गंभीर चिकित्सा स्थिति वाले लोगों को भी पॉलिसी जारी करें। तो देखिए, अब इस फोर्थ गाइडलाइन के हिसाब से IRDAI ने हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज को heart disease, cancer, kidney failure या फिर एड्स जैसी गंभीर बीमारियों से पीड़ित लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी देने से मना करने पर भी अब रोक लगा दी है, जो कि अगेन बहुत बड़ा स्टेप है जो कि IRDAI के द्वारा लिया गया है। फिफ्थ कंडीशन कहती है no sub limit on AYUSH treatment, यानी कि आयुष उपचार पर कोई उपसीमा नहीं होगी अब से। IRDAI ने आयुष उपचारों पर जो उपसीमाएं थी ना उन्हें भी हटा दिया है। इससे पॉलिसी होल्डर आयुर्वेद, योग, नेचुरोपैथी, सिद्ध, यूनानी या फिर होम्योपैथी चिकित्सा प्रणालियों के माध्यम से प्राप्त उपचारों की लागत को बीमा राशि सीमित दावा करने के में सक्षम होंगे। अर्थात ये कह सकते हैं कि अगर आप आयुष ट्रीटमेंट भी लेते हैं ना तो वो भी हेल्थ इंश्योरेंस प्लान में आपके कवर हो जाएगा। तो इसलिए अगर आप, ज़रूरी नहीं है कि आपको एलोपैथिक इलाज ही करवाना पड़ेगा अगर आप आपने हेल्थ इंश्योरेंस ली हुई है, आपकी जो आयुष वाले ट्रीटमेंट है ना वो भी आपकी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में कवर होंगे। वो डिपेंड करेगा कि जो मतलब उसका लिमिट है कितने तक वो जाएगी। नेक्स्ट इसकी जो गाइडलाइन है वो कहती है कि customised plans for specialised groups like senior citizens, अर्थात वरिष्ठ नागरिकों जैसे कि विशिष्ट समूहों के लिए अनुकूलित योजनाएं। देखिए, IRDAI ने हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी से सीनियर सिटीजन्स, बच्चों, मैटरनिटी, स्टूडेंट्स या फिर अदर स्पेशल ग्रुप्स के लिए कस्टमाइज इंश्योरेंस प्रोडक्ट डिज़ाइन करने के लिए कहा है। क्योंकि देखिए सीनियर सिटीजन सिटीजन्स की जो बीमारियां रहती हैं वो अलग तरह की होती है, बच्चों की अलग होती हैं, मैटरनिटी के जो पेशेंट्स हैं उनकी अलग बीमारियां होंगी। तो अब ये गाइडलाइन दी गई है कि प्रोडक्ट्स को ना कस्टमाइज़ किया जाए, मतलब पर्टिकुलर ग्रुप्स के लिए ऐसे प्रोडक्ट्स बनाए जाएं जिनको कि पर्टिकुलर तरह की बीमारियां रहती हैं। तो इससे होगा क्या कि जो हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनके प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो तो बढ़ेगा ही, और साथ ही साथ जो स्पेशल ग्रुप के लोग हैं ना उनकी ज़रूरतों के हिसाब से हिसाब से ही उन्हें अच्छी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी चुनने में मदद मिलेगी, जो कि अगेन एक बहुत अच्छा स्टेप लिया गया है। नेक्स्ट गाइडलाइन कहती है कि create a dedicated support channel for senior citizens, अर्थात वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक समर्पित सहायता चैनल बनाया जाए। IRDAI ने हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी से सीनियर सिटीजन्स के क्लेम्स और कंप्लेंट्स को संभालने के लिए एक स्पेशल चैनल तैयार करने के लिए कहा है। इससे सीनियर सिटीजन्स की ज़रूरतों को पूरा करने और उनकी कंप्लेंट्स का निपटारा करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
According to the next guideline moratorium period is reduced to five years, अर्थात ऋण स्थगन अवधि को घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया है। आईआरडीएआई की नई गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग हेल्थ इंश्योरेंस में स्थगन अवधि यानी कि मोरेटोरियम पीरियड को आठ वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया है। यह इंश्योरेंस कंपनी को पाँच साल तक लगातार कवरेज के बाद पहले से मौजूद बीमारियों के बारे में ना बताने या फिर गलत व्याख्या के आधार पर दावों को खारिज करने से रोकता है, जब तक कि यह धोखाधड़ी का मामला ना हो। तो इस बात में ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट गाइडलाइन कहती है no more indemnity based policies, अर्थात अब कोई भी क्षतिपूर्ति आधारित पॉलिसी नहीं होगी। आईआरडीएआई ने इंश्योरेंस कंपनीज को हॉस्पिटल में भर्ती होने के खर्चों को कवर करने के लिए only benefit based policy issue करने के लिए कहा है और इंडेमनिटी बेस्ड पॉलिसीज को प्रतिबंधित करने के लिए भी कह दिया गया है। और जो लास्ट और टेंथ गाइडलाइन है वो कहती है multiple claim across various insurers. IRDAI ने बेनिफिट बेस्ड पॉलिसीज वाले लोगों को कई इंश्योरेंस कंपनीज के साथ कई दावे दायर करने की अनुमति अनुमति भी दे दी है। इससे पॉलिसी होल्डर को बीमारी पता चलने पर ज़्यादा लचीलापन या फिर फ्लेक्सिबिलिटी और वाइडर ऑप्शंस मिल सकेंगे। तो देखिए ये थी गाइडलाइंस जो कि नई गाइडलाइंस है आईआरडीएआई की तरफ से दी गई हैं स्पेशली हेल्थ इंश्योरेंस के लिए। अब देखिए इन गाइडलाइंस का जो कंक्लूजन निकलता तो देखिए इस प्रकार आईआरडीएआई ने भारत में हेल्थ इंश्योरेंस के कामकाज के तरीके में बहुत बड़े बदलाव किए हैं। इन ग्राहक समर्थक संशोधनों से सभी विशेष समूहों के लिए हेल्थ इंश्योरेंस को अधिक समावेशी बनाने, कवरेज अनसर्टेनिटी को कम करने और हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज पर लोगों का जो भरोसा है उसे बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching the video and best of luck.